स्टूजिंट्स अभी मैं आपके साथ डिस्केस करूंगा डिस्टेंस बिट्विइन टू पॉइंट्स ठीक है कॉजिनेट जोमेट्री में मान लीजिए हमें दो पॉइंट दिये हैं क्या सपोस्ज यह दिया है एक्स वन वाई वन एक्स वन वाई वन और यह वाला पॉइंट के बीच के डिस्टेंस का डिस्टेंस डी डिस्टेंस इस इक्वल टू डी यह क्या होता है एक्स टू माईनस एक्सेड़ स्क्वार माईनस पॉइन इज्टेंस जाया है घ्डिस्टेंस के डिस्टेंस बिट्वीन दू स्क्वाइंट क्वाइंस vehicles अज्टेंस अगिए तू आन क्हों से नो पॉइंट से। ली में टूइंस गेरिफेंट अज सून एंस एत्षटेंस स distance between two points x1 y1 and x2 y2 यह क्या हो जाता है x2 minus x1 square y2 minus y1 square यह formula है हमारा distance का ठीक है मान लीजे मैं आसी कहता हूं मेरे पास एक point है 4,5 और एक point है 9,17 तो इन दोनों के बीट का distance कितना हो जाएगा देखिए यह हो जाएगा x1 यह हो जाएगा y1 यह हो जाएगा x2 यह हो जाएगा y2 तो इन दोनों के बीच का distance कितना हो जाएगा इन दोनों के बीच का distance हो जाएगा under the root x2 x2 कितना है 9 minus x1 कितना है 4 9 minus 4 का square plus ठीक है 17 y2 minus y1 17-5 का square यह कितना आ गया 5 का square plus 12 का square 5 का square plus 12 का square कितना आ गया 25 plus 144 यानि यह कितना आ गया 169 अंडर के अंदर ठीक है 255 का square 12 का square जिनको याद है वो डारेक्टली लिख देंगे वो क्या होता है वो होता है 13 तो इन दो points के बीच का हमारा distance कितना आ गया 13 यह तो हो गया students basic मैंने आपको example करा जिए मैं आपको समझाता हूँ यह ऐसा क्यों होता है यह अगर आपको समझ आएगा ऐसा क्यों होता तो आपके basic concept clear हो जाएंगे थोड़े से ठीक है देखिए कैसे निकाला मैंने मेरे पास यह एक राइट अगैंगल त्रारes यह क्या क्या है यह क्या है यह क्या होती है यठ अवागोности से हीय सटिय्वयको और सब्सक्स्राइब और इस यह हम सब को पता यह हैई इनर का स्क्वेयर प्लस बेस नैसे और अब ना जब यह triangle complete हो रहे हो देखिए अब यह क्या है इस ट्राइंगल में यह है hypotenuse यह है perpendicular मान लीजर यह है base अब अग्र मैं ध्यान से देखु यह coordinate क्या है यह x1 इसका x coordinate क्या है x2 यह x1 है ठीक है ऐसे इसका y coordinate क्या है देखा कि अगर आप ध्यान से तो यह है y1 इसका y coordinate क्या है यह है y2 ठीक है तो यह perpendicular कितना हो गया यह perpendicular हो गया y2 minus y1 यहाँ से लेकर यहाँ तक यह base कितना हो गया यह हो गया x2 minus x1 x2 minus x1 perpendicular हो गया y2 minus y1 perpendicular y2 minus y1 base x2 minus x1 तो पाइथागर स्योर्म क्या करती है distance d is equal to perpendicular का square plus base का square मैं दुबारा लिख दता हूँ h क्या होता है h होता है under root p square plus b square p यहाँ पर कितना है y2 minus y1 base कितना है x2 minus x1 ठीक है और हमारी hypotenuse क्या है जो हमें निकालनी है उसकी length है वो है distance d h क्या है यह है distance d distance d की value क्या है x2 minus x1 square y2 minus y1 square मैंने आपको एक example से निकाल के दिखा दिया है मुझे उमीद है यह basic आपको अच्छी तरह से clear हो गया होगा झाँ के लुषर होगा है यह विखा है